टेग टीवी अप्टेट्स यू अबाओ करोना सिचुएशन इन कैनड़ा एंड अराउंड गलोग डेली कनेडियन न्यूस बुलेटिन इन हिंदी एंद उर्दू अनली अट टेग टीवी कनेडियन सूबे ऑंटेरियो में हकूमत का कम से कम मुझरत पंदरा डॉलर फी घंटा करने का ऐलान फैसले पर अमल दरामत जनवरी से मतवके अपॉजीशन ने हकूमती अगदाम को इंतखावी हर्बा कराती दिया कनेड़ा में जल्दी करोना वारस से बचाओ की एक और वैक्सीन दस्याब होगी नौवैक्स ने मनजूरी के लिए हेल्थ कनेड़ा में दरफास देदी कनेड़ा भर में करोना वारस के फैलाव में इजाफा जारी मरीजों की मजमूरी इतादा 17,18,471 तक जा पहुँची अलाकते 29,023 हो गई जो बार्डन ने टरम्प के एकदाम पर दुनिया से मौफी मांग ली बार्डन कहते हैं कि अमरीकी अवाम पांस साल पहले मौसमियादी तद्दीली की हकीकत से आगा नहीं थे वुजिश्टन दिजामिया के पैरिस मौाइदे से बाहर निकलने पर मौफी मांगता हूँ हैं दुनिया भर में कोरोना वार्ड से मौतासर अफराद की तादा 24,896,680 हो गएं जबके समूजी वार्ड से अमबाद 50,23,124 हो गएं जबके 22,46,44,709 कोरोना मरीज से अधियाद हो चुके हैं हैडलाइन जापने जानी और अब खबरे तफसील के साथ कैनेडियन सूबे ओंटेरियो के प्रीमियर डगफॉर्ड ने एलान किया है कैनेडियन सूबे ओंटेरियो के तमाम इलाकों में कम से कम उजड़त 15 डॉलर फी घंटे तक कर दी जाएगी मज़ी तफसिला जानते हैं इस रिपोर्ट में कैनेडियन सूबे ओंटेरियो के प्रीमियर डगफॉर्ड ने ऐलान किया है कि आएंदा साल तक ओंटेरियो के तमाम इलाकों में कम से कम उजड़त 15 डॉलर फी घंटा तक कर दी जाएगी उन्होंने कहा कि उजड़तों में इजाफे के लिए हर साल अक्तूबर में नए सिरे से नजर सानी की जाएगी मीडिया रिपोर्ट के मताबक फैसले पर अमल दरामत आएंदा जनवरी से किया जाएगा तर्जमान के मताबक इस सिलसले में बहुत जल एक सरकारी ऐलामिया भी जारी किया जाएगा हिजब इखिलाफ की जमातों ने डॉक फोर्ट के इस बयान को एक इंतिखाबी हर्बा करार दिया है जबके चन नाकिदीन का कहना है कि अज़रतों में इज़ाफे से छोटे कारोबारों को मसाइल का सामना करना पड़ेगा अभी सिर्फ सूबे के 37 पीसद छोटे कारोबार ही मामूल के मताबक चल रहे हैं आलमी वबा के सबब कारोबार पहले ही बहरानी कैफियत का सामना कर रहे हैं माहिरीन का कहना है कि हकूमत को ये फैसला करने से पहले कारोबारी तन्जीमों से मशावरत करनी चाहिए कैनेडा में करोना वारिस से बचाओ की एक और वैक्सीन जल्द ही दस्याब होने का इमकान है क्योंके नौवैक्स ने बाजाबता तोर पर हेल्थ कैनेडा को अपनी वैक्सीन की रेगुलेटरी मन्सूरी के लिए दरफास तायर कर दी है कैनेडा में करोना वारिस से बचाओ की एक और वैक्सीन जल्द ही दस्याब होने का इमकान है क्योंके नौवैक्स ने बाजाबता तोर पर हेल्थ कैनेडा को अपनी वैक्सीन की रेगुलेटरी मन्सूरी के लिए दरफास तायर कर दी है नौवैक्स कोवीट 19 वैक्सीन अपनी नौयत की पहली प्रोटीन पर मबनी वैक्सीन है ये वैक्सीन सार्स को़ 2 के फर्स्ट स्प्रेंसे री कमबाइन नैनो पार्टिकिलिर टेकनलोजी का इस्तेमाल करते हुए बनाई गई है एक प्रेस रिलीज में नोवेक्स हुकाम की जानिब से कहा गया कि नोवेक्स रेगुलेटरी फाइलिंग की परहमी जारी रखे हुए हैं जिसकी हमें तवक्व है कि पेस्थिरी के आदादो शुमार की बुन्याद पर पहली प्रोटीन पर मबनी कोविड-19 वैक्सीन दुनिया बेटरी मनजूरी मिल जाती है तो वो तीसरी सेमाही के इकताम तक महाना साम मिलियन औराकों और एक सो पचास मिलियन औराकों की मैनिफैक्टरिंग सलाहियत तक पहुँचने के लिए ट्रैक पर रहने के लिए तयार हैं कमपनी के तर्जमान ने बताया के कैनेड़ा के सहत को ये पेशकर्श ऐसे वक्त में की है जब नौवैक्स को इंडोनेशिया में इस्तेमाल की हालिया मनजूरी मिली है इसका एरादा ये भी है के इस पर अमल किया जाए और यॉर्पी यूनियन में डेटा जमा कराने की तकमील की जाए कमपनी 30 अक्तूबर को आस्ट्रेलिया म मताजर होने वालों की तादाद 6,370 तक जा पहुँची है मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में कینیड़ा भर में करोना वाइरस के पहलाओं में इजाफा जारी है आखरे इतलाद के मताबिक कینیड़ा भर में करोना के मरीजों की मजबूई तादाद 17,18,471 तक जा पहुँची है जबके हलाकते 29,023 हो गई मुख भर में 16,65,85 से जायत मरीज सहतियाब हो चुके हैं आंटेरियो सूबे में करोना केसिस की तादाद सबसे जादा है सूबे भर में करोना वाइरस से मतासर होने वालों की तादाद 6,377 तक जा पहुँची है जबके हलाकतों की तादाद 9,874 है कैनेडा में करोना वाइरस के सबस सबसे जादा हलाकतیں क्यू बैक सूबे में हुई हैं सूबे में करोना वाइरस के मचमुई केसिस की तादाद 4,26,457 है जबके सूबे में करोना वाइरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद 11,496 तक पहुंच चुकी है केनेजिन सूब अलबर्टा में भी इस मौलिक बाबा में इजाफा देखने में आ रहा है अलबर्टा सूबा इस वक करोना वाइरस की वज़ा से बहरानी सुरतिहाल का सामना कर रहा है सूबे में 3,24,199 अफराद करोना वाइरस से मतासिर हुए हैं जबके 3,111 अफराद हलाक हो चुके हैं ब्रिडिश कॉलंबिया में केसिस की तादा 2,6,284 है जबके सूबे में करोना वाइरस से होने वाली हलाकतों की तादा 2,181 है ग्लासगो में जारी मौसमियादी तबदीली की आलमी कानफरंस से खताब करते हुए अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा कि टरम्प में दिजामिया मौसमियादी तबदीली के पैरिस मोहाइदे से दस्त बरदार हो गई थी इस हوالے से मजीद चानते हैं अमरीकी सदर जो बाइडन ने साबक सदर डानल्ड टरम्प के एकदाम पर आलमी रहनमाओं से मौफी मांगी उनका कहना है कि अमरीका पैरिस मोहाइदे से बाहर निकलने के बाइस कुछ पीछे रह गया ग्लासगो में जारी मौसमयाती तबदीली की आलमी कानफरंस से खताब करते हुए अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा कि टरम्प इनतिजामिया मौसमयाती तबदीली के पैरिस मोहाइदे से दस्त बरदार हो गई थी उन्होंने कहा कि गुजश्टा इंतिजामिया के पैरिस महाइदे से बाहर निकलने पर मौफी मांगता हूँ क्योंकि अमरीका पैरिस महाइदे से बाहर निकलने के बाइस कुछ पीछे रह गया सदर जो बाइडन का कहना था कि मैंने सदारत का हलफ उठाते ही पैरिस महाइदे में शमूलियत का ऐलान किया था अमरीकी आवाम पांच साल पहले मौसमियाती तब्दीली की हकीकत से आगाह नहीं थे उन्होंने कहा कि मौसमियाती तब्दीली के अमरीका में भी वाज़ असरात नजर आ रहे हैं वाज़ रहे कि यकुम जून साल 2017 को अमरीकी सदर टरंप ने पैरिस में होने वाले आलमी माहलियाती महाइदे से दस्परदार होने का फैसला किया था इस फैसले से अमरीका के यॉर्पे इतिहादियों के साथ इखिलाफात मज़ीद कहरे हुए याद रहे कि 2015 से 200 से जायत ममालिक ने पैरिस में मसकूरा महाइदे पर रज़ामन्ती जाहिर की थी जराय के मताबिक रिपब्लिकन के बाइस सीनियर से टरम्प को खत लिखा था कि वो मासमियाती तब्दीरी के महाइदे से दस्परदार हो जाएं जिसकी वज़ा से टरम्प ने मसकूरा पैसला किया था रूसी वज़िर खारजा सरगई लारॉफ ने खचशा जाहर किया है कि अमरीका अफगानिस्तान के करीब फाजी अड़ो के लिए कोशिशे कर सकता है ऐसी अमरीकी तजवीज पाकिस्तान और उस्बुकिस्तान मस्तरद कर चुके हैं मजीद चानते हैं इस डिपोर्ट में रूस के सरकारी टीवी को इंटर्विव देते हुए वजीर खारजा सरगई लारॉफ ने कहा कि सुना है अमरीका हिंदुस्तानी सरजमीन कुछ मवाफ़ों पर इस्थिमाल करने के लिए भारत को राजी कर रहा है ऐसी ही तजवीज पहले पाकिस्तान और उस्बकिस्तान को मौसूल हो चुकी हैं जिनें मुस्तरत कर दिया गया था लारॉफ ने याद दिलाया कि रूसी सदर ने अपने हमरीकी हम मंसब को जुलाई में जनीवा सरबराही अजलास पे कहा था कि रूस वस्ती एशे मुमालिक के साथ अपनी सरजमीन पर अमरीकी फाजी इंट्रा इस्ट्रक्टर की तायुनाती के लिए मुहाइदे करने की कोशिशों के खिलाफ है अमरीकी अफ़ार के मताबिक साबिक अवगान हकूमत के कमांडोस और इंटेलिजन्स एहल का दाईश का हिस्सा बन रहे हैं साबिक फाजी दाईश को इंटेलिजन्स और मिलिटरी आपरेशन से मतालिक आहम महारतें पराहम कर रहे हैं साबिक पौजी खुद को तालबान से महफूज रखने के लिए दाइश का हिस्सा बन रहे है। करोना वारिस की केसिस और इस से अमवाद के इतबार से अमरीका ताहाल पहले नमबर पर है। जोहां इस वारिस से अब तक 7,66,436 अफराद मौत के मूँ में पहुंच चुके हैं। मजीद चामते हैं इस रिपोर्ट में। दुनिया भर में करोना वारिस से मतासरा अफराद की तादा 24,89,68,680 तक जा पहुंची हैं। जबके इस मूजी वारिस से अमबाद 50,23,124 हो गई। जबके 22,46,44,790 करोना मरीज सहत्याफ हो चुके हैं। करोना वारिस के केसिस और इस से अमबाद के एतबार से अमरीका ताहाल पहले नमबर पर है। जबके इस वारिस से अब तक 7,66,436 अफराद मौत के हुँ में पहुंच चुके हैं। जबके इस से बिमार होने वालों की मजबूई तादाद 4,79,3,284 हो चुकी है। एक अरब से जायत अबादी वाला मौलक भारत करोना वारिस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नमबर पर है। जहां इस वारिस से 4,58,470 हलाकते हो चुकी हैं। जबके इस से मतासिरा 3,42,85,814 मरीज सामने आ चुके हैं। तुर्की में करोना वारिस से अमवाद 70,888 अगजा पहुची हैं जबके केसिस 80,61,666 हो चुके हैं। इरान में करोना वारिस से कुल अमवाद की तादाद 1,26,616 हो गई जबके इसके कुल केसिस 69,44,59 हो गए। साओधी अरप इसी फैरिस में 55 नमबर पर पहुच चुका है जहां करोना वारिस से अब तर कुलमवाद 8,796 रिपोर्ट हुई हैं जबके ममलिकत में करोना मरीजों की तादाद 5,48,666 तक जा पहुची है। टैग टीवी के पाकिसान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं टैग टीवी टैग टीवी अपडेट्स यू अबाउट करोना सिचुएशन इन कानड़ा एंड अराउंड दे गलोग Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu, only at TAC TV